हेलो एवरीवन, मैं हूँ प्रीति और Nutriveggies चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आम का सीजन शुरू हो गया है तो आज बनाते हैं आम के अचार, एकदम sauth Indian स्टाइल अदरक लहसुन वाला चटपटा तीखा आम का अचार। आप इसे पाँच साल भी रखेंगे तो खराब नहीं होगा। तो देर किस बात की, शुरू करते हैं। यहाँ पर लिया है मैंने एक केजी आम, बिल्कुल हरा भरा। अभी इस सीजन में इस तरीके का आम आपको अच्छे से मिल जाएगा। और लिया है यहाँ पर 200 ग्राम अदरक। आम को अच्छे से धो करके रख लिया और अदरक को भी यहाँ पर 200 ग्राम लहसुन को मैंने छील करके रखा हुआ है। तो अब आम को हम काट करके तैयार कर लेते हैं। तो पहले आम को धो लीजिए और पोंछ दीजिए, फिर पानी सूख जाए तो आम को हम कट करके तैयार कर लेंगे। आप चाकू से या इस तरीके का काटने वाला दांत होता है उससे आम को इजली आप काट सकते हो। तो आम को छोटे-छोटे टुकड़ों में मैं काट रही हूँ और आम को इस तरीके से पहले दो भाग में काटिए, फिर तीन भाग में बीज से काट दीजिए एक टुकड़े को। इसके बीज निकाल दीजिए और बीज के नीचे एक पत्ती सी होती है उसे ज़रूर निकाल देना। उसे निकालने से अचार सेफ रहेगा। हो सकता है अचार खराब भी हो जाए तो उसका ध्यान रखें। और अचार के पीसेस में छोटे काट रहे हो, आप चाहो तो थोड़े बड़े भी काट सकते हो। तो इस तरीके से आम को काट करके तैयार कर लेंगे। अब एक बड़े से बाउल में मैं आम को डाल लेती हूँ और इसमें डाल लेंगे एक चम्मच हल्दी पाउडर और दो से तीन चम्मच इसमें नमक डाल दीजिए। तो मेरा स्पून यहाँ पर छोटा है तो मैं चार चम्मच इसमें स्पून डाली हूँ। आप नॉर्मल स्पून से डालें तो दो चम्मच डाल सकते हो। और अच्छे से हाथ से आम के ऊपर रगड़ देंगे, मिक्स कर देंगे हल्दी और नमक को। इस तरीके से अचार आपने बनाया होगा तो आपको एक्सपीरियंस होगा, नहीं तो एक बार ज़रूर ट्राई करें, बहुत पसंद आएगा, बहुत टेस्टी बनता है। और अब क्या करेंगे, एक कॉटन का कपड़ा एक प्लेट में डाल लेंगे, उसके ऊपर सारे आम के टुकड़े को डाल देंगे और अच्छी सी गठरी बना देंगे इसकी, ताकि नमक जो हमने डाला है उससे पानी निकले और कपड़े के थ्रू नीचे टपक जाए। तो अच्छे से गठरी बना दें और एक बाउल के ऊपर या किसी बर्तन के ऊपर एक छन्नी डाल लें। छन्नी में आम को डाल करके चार घंटे के लिए छोड़ दें। तब तक हम मसाले तैयार करते हैं। तो यहाँ पर एक पैन लिया है, पैन के अंदर दो चम्मच मैंने मेथी का दाना डाला है, दो चम्मच सौंफ बिल्कुल थोड़ा सा रख रही हूँ मैं, इसे बाद में डालूंगी कच्चा ही बिना भुने। और डाल लेंगे दो चम्मच जीरा और मसालों को हमें भून लेना है। मेथी का सौंधी सौंधी खुशबू आनी चाहिए, अच्छे से चिटकना चाहिए। और सारे मसाले कच्चे रखिए, पर मेथी और सौंफ मैंने अच्छे से भून लिया है। अब इन्हें निकाल लेंगे और पैन गरम है, गैस का फ्लेम ऑफ है। इसमें कलौंजी सौंफ जो हमने बचा करके रखा था और दो चम्मच अजवाइन, एक चम्मच मैंने कलौंजी डाला है और एक चम्मच सौंफ डाला है। अब इसे फैला करके गरम पैन के अंदर हम छोड़ देंगे, थोड़ा सा कच्चापन इसका दूर हो जाएगा। अब इन्हें निकाल लेते हैं और फिर से एक बार पैन के अंदर मैं डाल देती हूँ 200 ग्राम लगभग सरसों का तेल।
और सरसों का तेल अच्छे से गर्म कर लेते हैं धुआँ उठने तक। तेल गर्म हो जाए तो गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और तेल का टेम्परेचर नॉर्मल होने देंगे। जैसे ही टेम्परेचर नॉर्मल हो जाए इसमें सूखी लाल मिर्च तोड़ करके दो से तीन डाल देंगे। जितनी इच्छा हो मिर्च डाल सकते हो। और डाल देंगे हमने जो कलौंजी सौंफ वगैरह भुना था उन्हें। आप देख सकते हैं तेल का टेम्परेचर बिल्कुल कम हो गया है, तो कम टेम्परेचर का तेल में ही ये डालें, नहीं तो जल जाएगा। अब इन्हें छोड़ देते हैं बिल्कुल नॉर्मल होने के लिए। ये जो मसाले हैं इसमें डाल लेते हैं सरसों। तो यहाँ पर मैंने पीली सरसों ली है, तीन चम्मच मैं इसे डालूंगी। आप चाहे तो सिर्फ काली सरसों से भी इस मसाले को तैयार कर सकते हैं, पर पीली सरसों डाल देंगे तो कलर बढ़िया आने वाला है। और छोटी वाली राई होती है ना, उसमें बहुत ही अच्छा फ्लेवर होता है, बहुत अच्छा टेस्ट होता है। तो दो चम्मच यहाँ पर मैंने वो काली वाली राई डाली है। और डाल लेंगे इसमें आधा चम्मच हींग। हींग इस मसाले के साथ ही डाल करके पीस देंगे ताकि अच्छे से पीस जाए और अच्छे से मसाले के अंदर इसका फ्लेवर हो जाए। अब मिक्सर जार में डालना है और मसाले को हमें पीस लेना है। तो मसाले भी यहाँ पर पीस करके तैयार हो गए हैं। मैंने मोटा मोटा मसाला नहीं रखा है क्योंकि साउथ इंडियन अचार में मसाला बहुत ही महीन फाइन पीसते हैं। तो मसाला को मैंने पीस करके एक प्लेट में रख लिया है। इसी में डाल लेते हैं दो चम्मच हल्दी पाउडर और डाल लेंगे लाल मिर्च पाउडर। मैंने यहाँ पर पाँच चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाला है। बिना बीज का मिर्ची अच्छा अचार वाला मार्केट में मिलता है तो आप उसे ले सकते हैं या फिर कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ले सकते हैं। यहाँ पर डाल लेंगे हंड्रेड ग्राम के लगभग नमक। आप चाहो तो काला नमक का भी इस्तेमाल थोड़ा सा कर सकते हो, एक चम्मच। तो यहाँ पर मैंने नमक डाल दिया है चार चम्मच लगभग हंड्रेड ग्राम। मिक्स कर देते हैं, मसाले तैयार है। अब आम को चेक कर लेते हैं। यहाँ पर आम का कपड़ा ऊपर से मैं गठरी हटा देती हूँ। आप देख सकते हैं आम अच्छे से पीला हो गया है, सॉफ्ट हो गया है, थोड़ा सा गल गया है। अब अच्छे से आम का जो मॉइस्चर है उन्हें हम पोंछ देंगे, इसी कपड़े में रगड़ करके अच्छे से पोंछ देंगे और पोंछ करके पंखे के नीचे डाल देंगे हम। आधा घंटे के लिए पंखे के नीचे डाल देंगे, एक्स्ट्रा जो मॉइस्चर है वो सूख जाएगा। तो आम को पहले सुखा लीजिए। अब यहाँ पर ये तेल भी अच्छे से ठंडा हो गया है, मसाले जो डाले थे उसका फ्लेवर निकल गया है। तेल के अंदर मैं डायरेक्ट आम को डाल देती हूँ। अभी अचार को हमें मिक्स करना है, तो आप पहले मसाला डाल ले, पहले आम डाल ले, पर मिक्स ही करना है। तो आम को मैंने डाल दिया है। यहाँ पर अदरक को छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है। आप चाहे तो क्रश कर सकते हैं, ग्रेट कर सकते हैं, इसे घस सकते हैं, कद्दूकस कर सकते हैं। मैं काट करके डाली हूँ। अदरक के बाइट मुझे बहुत अच्छा लगता है और लहसुन भी साबुत डाली हूँ। आप दोनों को क्रश करके डाल सकते हो, बट इस तरीके से एक बार अचार बना करके देखना, अदरक लहसुन खाने में भी खट्टा खट्टा बहुत ही चटपटा लगता है। तो अदरक लहसुन इस तरीके से ज़रूर डालिएगा और सारे मसाले को मैंने डाल दिया है। अब क्या करेंगे, अचार को हम मिक्स कर देंगे। अभी बिल्कुल ही सूखा सूखा अचार दिख रहा होगा, पर जैसे ही दो तीन घंटा बीतेगा अचार में बिल्कुल मॉइस्चर आ जाएगा। जो नमक डाला है हमने, मसाला डाला है, एकदम गीला गीला हो जाएगा। मिक्स करने के बाद में एक दिन के लिए मैं इसी बर्तन में छोड़ देती हूँ। हालांकि बर्तन सेफ नहीं है, बट एक दिन में कुछ नहीं होगा। तो मिक्स करके अच्छे से हम छोड़ देंगे इसी बर्तन में। मैंने मिक्स कर दिया है, आप देख सकते हैं मिक्स करते करते इसमें हल्का सा मॉइस्चर आ गया है। अब जैसे ही एक दिन के बाद देखेंगे अचार में अच्छे से मॉइस्चर आ जाएगा, अच्छा सा चिपचिपा सा हो जाएगा। तो यहाँ पर देख सकते हो अचार का कलर बिल्कुल ही चेंज हो गया है। अचार में से आप देख सकते हैं तेल जो अंदर गुम हो गया था वो हल्का सा निकल गया है और बिल्कुल परफेक्ट कलर है। आप चाहो तो कलर के लिए ढेर सारी कश्मीरी लाल मिर्च डाल सकते हो, पर वो ऑप्शनल है, मुझे बिल्कुल परफेक्ट लग रहा है। अचार है तैयार। अब इन्हें सूखे हुए डब्बे में डाल लेंगी। अचार सेफ रखना है तो डब्बा में बिल्कुल पानी नहीं होना चाहिए, अच्छा सूखा नीट एंड क्लीन डब्बा होना चाहिए। उसमें दबा दबा करके अचार को डाल देंगे। और सरसों का तेल गरम कीजिए और ठंडा कर लीजिए। ऊपर से जितनी इच्छा हो तेल डाल दीजिए। इसे धूप में रखने की भी ज़रूरत नहीं है, ढक्कन लगा करके ठंडा में ही रखेंगे। अचार साल तो क्या चार साल भी ख़राब नहीं होगा, टेस्ट बिल्कुल परफेक्ट लाजवाब। तो इसे ट्राई कीजिएगा और अपने विचार शेयर कीजिएगा कैसा लगा।